लोकसभा चुनाव का आगाज तो हो ही चुका है, लेकिन आज चौथा चरण है। ये जो चौथा चरण है, इनमें इकहत्तर संसदीय सीट को लेकर मतदान हो रहा है, जिसको लेकर पूरे देश में कहीं ना कहीं उत्साह दिखाई दे रहा है। लेकिन इससे पहले रुख करेंगे हिमाचल की खबरों का। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, एक बार फिर से पांवटा साहिब में गेहूं की खड़ी फसल में शार्ट सर्किट के कारण आग लग गई। देखते ही देखते 20 से 25 बीघा में खड़ी गेहूं की फसल जलकर राख हो गई। एक तरफ मतदान किया जा रहा है ताकि एक ऐसी सरकार आए जो कि जनता की मुसीबतों को समझे, लेकिन दूसरी तरफ ये तस्वीरें ये बताती है कि किस प्रकार से जो प्रशासन वो जनता का ध्यान बिल्कुल नहीं रख रहा है। जब तक फायर ब्रिगेड की गाड़ी यहां पर पहुंची तब तक पूरी फसल जलकर राख हो चुकी थी। बता दें कि तीन दिन से लगातार पांवटा साहिब में फसल जलने का जो तस्वीरें हैं फसल जलने की वो सामने आ रही है। इससे पहले भी दो गांवों में गेहूं की फसल में आग लग चुकी है और अन्नदाता को भारी नुकसान पहुंचा है। इसी दौरान किसानों ने बताया कि विद्युत लाइन उनके खेतों को नुकसान पहुंचा रही है। साथ ही किसानों ने पिछले साल भी विद्युत विभाग को इस बारे में सूचित किया था, लेकिन विभाग ने अभी तक इस बात पर कोई ध्यान नहीं दिया है। तो ये तस्वीरें आप देख सकते हैं पांवटा साहिब की तस्वीरें, जहां पर आग ने विकराल रूप धारण कर लिया और ये जो खड़ी फसल आप देख रहे हैं ये सारी जलकर राख हो चुकी है, क्योंकि दमकल विभाग को जब तक बुलाया गया और दमकल विभाग जब तक यहां पहुंचा तब तक पूरी फसल जो कि गेहूं की खड़ी फसल थी वो जलकर राख हो चुकी थी।